मित्रो आज एक ट्विनर की बात करेंगे यह एक बिल की फों में आपको दिख रहा है जिसको हम वाराही कंद कहते हैं वाराह का मतलब सुवर से है यह सुवर को भी बहुत पसंद आता है लेकिन क्यों पसंद आता होगा इसके बारे हम आपको बताएंगे यह है कंद इसके टूबर और इसके बलबिल्स जो की इसका जो स्टेम है यह ट्विनर है प्यूबिसेंट स्टेम होता है इसका और प्यूबिसेंट स्टेम के जो लिव्ज लगते हैं इसके एक्जिल में बलबिल्स की डवलपमेंट होती है और उस बलबिल्स का मैडिशनल उप योग है उत्राखंड में इसको हिंदी में गैंथी के नाम से जानते हैं और उत्राखंड में 13 से ज़्यादा स्पीसीज इसकी पाए जाती हैं All over the world, 600 से ज़्यादव स्पीसिज पाए जाती हैं, इंडिया के अंदर 136 स्पीसिज इसकी पाए जाती हैं, यह है डायस्कोरिया बल्बी फैरा है, इसके साथ साथ डायस्कोरिया की कई स्पीसिज और भी हैं, जो food supplement के साथ साथ medicinal properties भी रखती हैं, आप इसको देख पाते हैं, हिस्पीडा, हिस्पीडा में नार्कोटिक properties होती हैं, poisonous properties होती हैं, जिसकी कारण इसको as such food supplement में यूज नहीं करना चाहिए, इसलिए कहा गया है कि taxonomic identification proper हो, तब ही आप डायस्कोरिया को यूज कीजिए, तो यह डायस्कोरिया की जो स्पीसिज आई, यह बल्बी फैरा है, य इसका propagation, बल्बिल्स के माध्यम से और root के जो tubers होते हैं, उसके माध्यम से किया जा सकता है, डायस्कोरियस ही इसकी family है, अब हम आते हैं इसके use के बारे में, आप यह देख रहे होंगे, कि डायस्कोरिया का जो बल्बिल्स होता है, वो विशेश रूप से food supplement का भी काम करता ह अस्ट वर्क के जो प्लांट होते हैं, रिध्धी व्रिध्धी, उनका भी यह substitute plant है, अस्ट वर्क के जो रिध्धी विध्धी होती है, वो Hairinary Intermediate, Hairinary Edge वर्धी के नाम से जानी जाती है, इसके साथ साथ जो इसका जो bulbles होते हैं, जो इसके tuber होते हैं, उसको हम पाय जाता है जो natural supplement का कारे करता है आम तोर पर हम देखते हैं कि जिम में जो बच्चे या यंगर्स्टर्स जाते हैं वो कुछ supplement का इस्तेमाल करते हैं जो की synthetic होता है और बहुत side effect वो हमारे vital organs पे करता है लिवर और किड्नी पे तो नेचरल जो सप्लिमेंट है वो डायस्कोरिया है इसको सेफली यूज किया जा सकता है इसके साथ यह हाई ग्लाशीमिक इंडेक्स ब्लड में हाई ग्लुकोज का जो लेवल होता है कही बार देखा यह गया है कि ओबीसिटी के कारें ब्लड में दो बार ले सकते हैं एनर्जी से परिपूर्ण बोडी को रखेगा ओबिसिटी को धिरे-धिरे कम करेगा और यह वंडरफुल अडेप्टोजेनिक भी है अब हमने देखा कि इसके जो लीव्ज हैं इसके लीव्ज का डिकॉक्षन सेक्शुली ट्रांस्मिटीड डिसीज डिकॉक्षन बनाके बोडी के ओर्गन्स को वास्क किया जा सकता है और कम्प्लीट डिकॉक्षन से पूरे स्नान भी किया जा सकता है उसमें होने वाली इचिंग, स्किन इरप्संस जो हो जाते हैं वो भी इजीली कंट्रोल किये जा सकते हैं बहुत सेफ यह रेमेडी है यहा लेकिन अगर कफ की पुरानी प्रकृती हो बोडी में पुराने टॉक्सिंस अकुमुलेटिड हो तो लंबे समय तक इसका इस्तमाल नहीं करना चाहिए क्योंकि इसका इस्ट्राइडल नैचर होने के कारण क्योंकि इसमें नैचरल इस्ट्राइड भी पाये जाते हैं क्या बार वो toxins बोड़ी से eliminate नहीं कर पाते और वो exaggerated reaction हमारी बोड़ी में cause कर सकते हैं तो weight loss करने के लिए ले सकते हैं, obesity की दोरान glucose level को कम करने में ले सकते हैं, sexually transmitted disease में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, nutrient और energy का ये source है, उस form में ले सकते हैं, food supplement है आने वाली वीडियो में हम फिर मिलेंगे, और तब तक के लिए आप सभी का धेनेवाद, नमस्कर, और वीडियो को आप लोग लाइक कीजिए, share कीजिए, और अपने valuable suggestion